हलो जी असलोम लिकोंग वल्कम बैक टो मैं चैनल अनदर डेया अनदर व्लागर में लाइफ कैसे अब सब लोग गुम्मीद केती हैं सब ठीक ठाक होंगे मज़े में होंगे मैं बड़े ही दिन हो गए थे कि मैंने आपके सामने इस तरीके से कोई कुकिंग नी की थी कोई इस करनी है तो आज आप लोगे साथ में मिल के कुकिंग करती हूं आपको दिकारते क्या में क्या पकाने वारी हूं तो जनाबाइ नहीं रेसेपी है यह मैंने अपने चैनल पर भी तक शेयर नहीं की है तो आज ही हम बनाएंगे चिकन तिक्का कड़ाई और यह बड़ी ही मज़ बfillे सब्ते को वाल के आख तो अबुडक्स का वालया लानसाध है तो एफनी बड़ी जब तक में इसके स्टैप टुकी प्रापरेशन करहांगी एलांथ इस के बाद इस वीडियो को आडिट भी करना और यह वीडियो का फीजान ले ले लेगी है चिकन दिका कड़ाए उसके लिए लिए चिकन ये तक्रीफ है 1-7 वा किलो चिकन है लाकिक फुल चिकन है 1-7 कड़ा चिकन यह किलो की मुल्गी है और इसको आने कड़ाई वाले जो पीसि दोते हैं वही करवा हो तके usके साथ अमने ले लिया जी जिंजर अंग पाउडर पेस्ट लाएक अदरक रेखेनंक पेस्ट है एक च्माच है जालेक और एक चमच ही है जी में जिंजर गार्लिक तीसपून जिससाथ गे जिंजर एन गार्लिक एंग यह तक मैंने ताजा पीस हती हूं तो भबे मैंने ने डा दे तनी अच्छी इसकी खुश्बु आ रही है उसके साथ इसके राइस पैसे जो हमें चाहिए उसमें ले लिया है जी तिका मसाला कोई भी कंपनी का अप ले सकते है मैं नहीं में जो भी आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं मैंने लिया है दो से तीन टीज़बून टिक आप कहलें वन टीज़बून मुझे इच्छा लगते आप चाहें तो इसको कम करने उसके लावा इसमें जो कलर आएका ना उसके लिए हमने इस मैट करना है जी पैपरी का मौतू मैं पता नहीं है मेरा ख्याल है इसको पंदूरी या कुछी इस तरह की मिर्ची बोलते है यह सबसे वहले हमने क्या करना है इस योगर्ट को हमने अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें कोई किसी किसम की कोई गुटली ना रहा जाए इसको बहुत स्मूथ साइस का एक टेस्ट बनाना है यह बड़ा जरूरी होता है जब यह आप कुकिंग के लिए यूज करते हैं कोई लेकिन एकदम से जैसे आप ड़ी को एड़ करते हैं तो तो टेंप्रेचर एकदम से इसका डिफरेंट हो जाता है जो आपका कुकिंग प्रॉसेस होता वह स्लो हो जाता है तो यह हमें याद रखिएगा के योगर्ट है तो एक तो इसको फैंट के डालें और दूसरा उसको पर रखने के बाद कुकिंग इसमें डालें तो यह देखें इस तरीके से इसकी हो गई है जी यह देखें ऐसे बहुत अच्छा इसका प्रेस बांगे और आजकल मुझे अगर मेरी अलर्जी बहुत जादा बढ़ गई तो मैं 3-4 दिन व्लॉग मेरी सामने नहीं आसकोंगे कैमरा के क्योंके मुझे होती है जनाब मेरी मुझे अलर्जी होती है अभी मुझे यह नहीं पता किस रीजन से होती है कभी मुझे लगता है बाहर धूप में निकलने से होती है कभी स्नौ में निकलने से होती है कभी वैदर चेंज होने से निकलती है तो इस लाइक वह रिले पर बहुत बुरी स्वेलिंग भी हो जाते हैं तो अल्ला माफ करें वह ना कि मैंने अल्रेडी दभाई लेगी है और उस दभाई में होती है जी ड्रॉजिन है सो मुझे अब नीद भी आ रही है तो यह सारे काम याज उल्टे हो रहे हैं तो चले जनाब सबसे पहले हम क्या करन अब बाद हम इसमें अट कर लेंगे हमारा तंदूरी मसाला नमक काले मेर्ज और पाप्रिका पाउडर जो है वो डाव देंगे और बतन दिंदर रखेंगे तो यह सारे काम तो आपको पता है आपको ही करने होता है तो इसको हम अच्छे से करेंगे मिक्स जैसे ही हो जाएग तो फिर आपने क्या करने है आपने बस इसको एक दो गंटे कर लें मेरी तरह है जो बिलकुल टाइन पर चीज़ें प्रेपरेशन करें और बना रही है तो आपको मिनियम 10-15 मिरिट तो चाहिए है तो मैंने अभी यह करना है मैरीने तो उसके बाद मुझे इसके सब 2 की प्र सब्सक्राइब करते हैं तो आपसे बाते भी करते हैं मैं मिक्स करते हूं तो एवरीडे क्या होता है कि जैसे मैं कोई करते हैं तो मैं सोचती हूं कि मैं आज आपको क्या वीडियो में दिखाऊ हूं आज हमारा कॉंटेंट में क्या चाहिए अच्छा नहीं लगता तो मुझे आप आइडियाज ने क्योंकि आइडियाज हो सकते मुझे क्लिक कर जाएं और मैं कर सकूं तो जरूर उनको ट्राइक करूंगी तो अभी मैं इस हम लोग आ चुके हैं वापिस और यहां पर अगर आप देखें तो मैंने दो चीज़ा रखी है एक है जी कडाई आपको कैमरा दिखा दूं ऐसे या मैं कम भी निजरा हो तो फैर है एक है जी कडाई और एक है जी खुला सा पैन कोई भी इस कडाई को मेरे हजबर इतनी जफ शरक्त करशड़ गलाना नहीं है हमें सिर्फ के तीब गलाना डेना है में सिर्स को का सईपिन को ऐस्टेमर देना तो गूंग की मैं क्या करूंगी बlaisनु नहीं परude और जादा मैं चान ळा नियों है तो जैसे होता मैं आपको चिकन दिखाती हूं कि अब यह बस दोनों गरम हो रहे हैं गरब होने के बाद सेक्ट स्टेप थर्ड स्टेप हम एक साथ में साथ करते हैं चलें जी यह और हमारा तक्रीबन हो चुके है गरम तो हम क्या करेंगे जो चिकन हमने मेरिनेट किया हुआ य रख यह सारह करें तो आपको तो को प्लिए जिए और इसको हमने फैला देना रहे इसलिए कि क्या तो यह और हमने प्लंग आपका चिकन है उससे हिसाब से आपको खुल ओला बर्तन चाहिए तो यह मैंने उसको पूरे मसाले को इसमें कर दिया एक यह हो गया कि इसको हिलाना है था हुआ है और यूपह से की हुआँ अजिया हुआना जाया है में इलाना इसे हुआ हए तो जाय दून हो ज clairement कि आ इन देख नहीं है है तो यह कि अधर में डाव के अंदर यह हो रहे हैं इस ट्माटर को आम बेगा रहाना है ब्लक अच्छे से कादना इधर आप देखें आइड़नों कर अपर मिरी आवाद आरी तो चीकन में ऐसे बबस आ रहे हैं यह देखिंड आप अब हमने चीकन को बलटे जाना है , एक बलटे जाना है और इसकी हमने शकल चेंज करनी है तके जो मसाला अमने इसमें डाला वो इसके अंदर अच्छे से लगत आगा और इसकी अच्छा साइज अच्छा प्लिवर आगा है इसको हम क्या करेंगे इन टमाट्रों को इसको हम ठब देंगे इसके लिड़के साथ और हल्की आंच में हम इसको पकने के लिए छोड़ते हैं जब तक ही तो इसके गलने और इसके पकने रहें इसके पकने रहें इसके तो इसके तो इसके तो इसके पकने रहें इसके तो इसके हो गया तक्रीबन इसको साथ से आठ मिनिट हो के हैं पकते हुए और इसने चिकन ने आप देखें और छोड़ देगी तो आपको नजर आएगा यह देखें यह तमाटर मुझे शकल से लग रहे हैं अब हमने क्या करना है कि यह चीज़ें उठा कि हमने इसके अंदर डाल देने हैं फिर मैं आपको दिखाती हुए कि नेक्स्ट हमें क्या करना है जी जनाब तो इसको हम करेंगे साइट इदर और यह देखें टमाटर हमारे बिल्लकुल गल गया है यह देखें यह सिफ जो गलाने का मकसद ही यह था कि जीरे का जो एक जायका आतक जीरे को घूलते है तो सारा मसाला आपको इसके कहने लाए merits को यह देखें आप मसाला पर इ execraid हम अब हमने इसको तेज ऑंच पर बूलना थोड़ी से इतनी वज़े की चिकन कड़ाई बनेगी इतनी मज़े की तिकका कड़ाई बनेगी अब नान के साथ खाएं जैसे आपका दिर्गरियात इसको खाने खाना चाहें जो लोग डाइट पर है उनको भी बड़ाई मजा आएगा यह खा कर तो यह देखाएं वह इसमें अब हमने शि चिकन तिका कड़ाई रेडी हो जाएगी सिर्फ 10-1 मिनिट का दम लगांगी तो चलिए देखें कड़ाई मारी बन रही है यह तीन-4 सबस मिर्चे यह मैं डाल दूंगी और यह मैं सबस धनिया लेक्षा है हूं और इसको हमने कट करना है और इसको उपर डाल देना है मैंने च 20 मिनिट से जादा चिकन को नहीं देंगी अदर वाइस आपका चिकन बहुत ज्यादा एक्स्रा सॉफ्ट हो जाएगा मैं यह दो रही हूं और यह हो जाएगी जी हमारी चिकन कड़ाई तिका कड़ाई जो स्पेशल चिकन कड़ाई है यह हमारी हो जाएगी जो क्या इसकी श इससे बैनी जट पट बनेगी अगर तो आपने मैरिनेशन करके रखने तो आपको 15-20 मिन लगेंगे अगर मैंने निशन भी करने है क्या तो मिनेशन के आप कर ने 5-10 मिनिट गपे तो और उसके बाद कितनी देर अगर आपने मैरिनेशन के लिए इसको रखना है वो आप पि 20 में आपकी मज़ेदार बेहतरीन चिकन तिका कड़ाही रेडी हो जाएगी चले जनाब तो यह तो मेरा आथ का व्लॉग उम्मीद करती हूं मेरा आथ की वीडियो कुकिंग जो स्पेशल थी जिसमें मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर किया आपको ज़रूर अच्छा ल सेम चैनल पेग में व्लॉग के साथ तब तक रखेगा अपना खयाल मुझे रखेगा अपनी दुआओं में यार टेक केर जी अलाहाफेश्यूरूरूरूरूरूरू ।